हेलो बॉयज एंड गर्ल्स, आप लोग कैसे हो? The strongest supreme system के पिछले एपिसोड में देखा था यहाँ पे स्काई है उसमें बहुत सारे क्रैक आना स्टार्ट हो गए थे और वो देख के बाकी के जितने भी लोग हैं उन्होंने ऐसा सोचा था कि शायद से यहाँ पे शाओलिन की जो फैमिली है उसका रिवेंज लेने के लिए आ रही है। और फिर जो मैन ने एक आइडिया सजेस्ट किया था, पर यहाँ पे जो एम्प्रेस है उसको जाना नहीं देना चाहती थी और उसके बारे में बहुत ज़्यादा फिक्र कर रही थी। और वो देख के जो मैन कैरेक्टर से कहता है क्या यहाँ पे जो एम्प्रेस है मेरे बारे में फिक्र कर रही है, तो वो सुनने के बाद जो यहाँ पे एम्प्रेस काफ़ी ज़्यादा शर्माने लगती है। और फिर यहाँ पे जो शाओलिन है कुछ एम्प्रेस के बारे में बोलने वाली थी, पर जो एम्प्रेस उनका मुंह बंद कर देती है। और अब आगे और फिर जो मैन कैरेक्टर होता है वो कहता है कि तुम लोगों को इतनी चिंता करने की जरूरत नहीं है, मेरे पास यहाँ पे एक टूल है उसका यूज करके उन लोगों को मैं खत्म कर दूंगा। और मैं यहाँ पे लॉन्ग व्यू को अपने साथ लेके जा रहे हैं क्योंकि वो यहाँ पे इसमें मेन पर्सन है। तो वो सुनने के बाद जो यहाँ पे एम्प्रेस होती है वो कहती है कि सीनियर लॉन्ग क्वीन मैं आपको थोड़ी परेशानी देने वाली हूँ और सीनियर प्लीज यहाँ पे जो लो लैंग जून है उसका यहाँ पे ख्याल रखना और उसको यहाँ पे बहुत रेकलेस एक्ट मत करने देना। तो वो सुनने के बाद जो लॉन्ग क्वीन दो होता है वो कहता है
कि हम सब में आप यहाँ पे ओल्ड ह्यूमन एम्परर की यहाँ पे डिसेंडेंट हो और आपके पास ऑर्थोडॉक्स ब्लड है जो आपने यहाँ पे अब एक कर लिया है, जो यहाँ पे ह्यूमन एम्परर की ब्लड लाइन से आता है और मैं यहाँ पे कैसे आपकी बात को टाल सकूंगा। तो वो सुनने के बाद जो यहाँ पे एम्प्रेस होती है वो कहती है कि मैं उसके बारे में कुछ भी कहना नहीं चाहती, पर प्लीज आप यहाँ पे शाओ लैंग का ख्याल रखना। तो वो सुनने के बाद यहाँ पे लॉन्ग क्वीन दू होता है वो कहता है कि आपको चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और फिर जो मैन कैट होता है वो कहता है कि चलो मैं यहाँ से जा रहा हूँ और हम बाद में मिलेंगे। और फिर यहाँ पे जो लिटिल फिश है उससे कहता है कि तुम यहाँ पे अपनी मॉम के साथ रुकना और अपनी मॉम का ख्याल रखना, मैं यहाँ पे जो बिजनेस है उसका थोड़ा काम आ गया तो उसको कंप्लीट करके आता हूँ। तो वह सुनने के बाद जो लिटिल फिश है काफ़ी ज़्यादा खुश होती है और कहती है कि ठीक है डैड। और जो मैन कैरेक्टर और लॉन्ग दू वो वहाँ से चले जाते। और फिर यहाँ पे जो एम्प्रेस है फाइनली लू शाओयान को छोड़ देती है। और फिर जो लू शाओयान है उसको दूर जाते हुए कहती है कि तुमने सच में यहाँ पे चीटिंग की है। तो वो सुनने के बाद जो एम्प्रेस होती है वो कहते कि तुम मुझे चीटर कैसे कह सकती है, मैंने तो यहाँ पे कोई भी चीटिंग नहीं की और मैंने तो यहाँ पे फेयर एंड स्क्वायर गेम खेला है। तो वो सुनने के बाद यहाँ पे लू शाओयान होती है वो कहती कि मैंने ब्रदर शाह को यहाँ पे टी पीने के लिए दी थी पर तुमने तो यहाँ पे कुछ भी नहीं किया था। तो वो सुनने के बाद जो एम्प्रेस उसको देखते हुए कहती कि मैं सिर्फ चाइल्डिश गेम नहीं खेलती। और फिर यहाँ पे जो एम्प्रेस है झाओ से कहती है यहाँ पे कुछ भी हो जाए, यहाँ पे कैसी भी सिचुएशन और यहाँ पे जो शाओ लेंग चू कुछ भी सोचता पर हमको यहाँ पे पहले सब कुछ अरेंज करके रखना पड़ेगा। और तुम यहाँ पे जितने भी कॉमन लोग हैं उनको सेफ जगह पे लेके चले जाओ और यहाँ पे जो फॉर्मेशन को भी एक्टिवेट कर दो जिससे यहाँ पे बाकी लोगों को कोई भी परेशानी ना हो। तो वो सुनने के बाद जो जाओ होता है वो कहता है कि मैजेस्टी आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, जो काम है इसको चालू कर दिया और उसको अभी कोई भी नहीं रोक सकता।
और फिर जो लुशावियन होती है वो कहती कि मुझे नहीं पता कि जो ब्रदर शाओ है उन्हें यहाँ पे कौन सा सॉल्यूशन मिला है, पर यहाँ पे ब्रदर शाह को कुछ भी नहीं होना चाहिए ना, मैं सही कह रही हूँ ना। तो वो सुनने के बाद जो यहाँ पे एम्प्रेस होती है वो कहते कि नहीं, मैंने उसकी आंखों में देखा था और वो यहाँ पे मुझे झूठ नहीं बोल रहा था और उसने कहा था कि वो अपने आप को सेक्रीफाइस नहीं करेगा और यहाँ पे जो फॉरबिडन टेक्निक है उसका भी यूज नहीं करेगा, वरना मैं खुद ही उसको नहीं छोड़ूंगी। तो वो सुनने के बाद जो लूशियान होती है वो कहती है कि मैं जब भी यहाँ पे ब्रदर शू के बारे में सोचती हूँ मुझे पे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और आप देख सकते हो उसके आसपास से कितना ज़्यादा हार्ट निकल रहे हैं और कहते हैं कि भले ही यहाँ पे ब्रदर शाओ फिजिकल कल्टीवेटर है पर उनकी जो पावर ऑफ स्ट्रेंथ है बहुत ज़्यादा है और मुझे भी नहीं पता कि कितना ज़्यादा पावरफुल है। तो वो सुनने के बाद जो यहाँ पे लूशियान के सर्वेंट होती है वो कहती है क्या मैंने सुना था कि यहाँ पे हेवन अर्थ का जो ट्रेजर है उसकी यहाँ पे यूज करके यहाँ पे एक मिरेकल इफेक्ट बनती है जिससे यहाँ पे तुम फिजिकल कल्टीवेटर को भी ब्रेक थ्रू कर सकते हो और तुम यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बन जाओगे और तुम्हारी जो पावर ऑफ कॉम्बैट है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और तुम आसानी से सेवनटीन ऑर्डर के रिलम वाले बंदे को भी हरा सकते हो। तो वो सुनने के बाद जो लूशियान होती है वो कहती है कि जो तुम्हारी एम्परर है बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है और जब यहाँ पे टाइम आएगा जो तुम्हारी एम्परर है ट्वेंटी ऑर्डर ऑफ रिलम में ब्रेक थ्रू कर देगी और ब्रदर शाह को ड्रोन के अच्छे से उनको ट्रीट करेगी और उनको अपने आप से सक्सेसफुली ब्रेक थ्रू करने दो और वो यहाँ पे हेवन ऑन अर्थ के नंबर वन फिजिकल कल्टीवेटर बन जाएंगे। तो वो सुनने के बाद जो एम्परर होती वो कहती क्या सच में जो तुम्हारे दिमाग का काम नहीं करता कि मैं सच में तुम्हारे बारे में चिंता कर रही हूँ, मुझे लगता है कि तुम्हारे ट्रेजर को बिल्कुल भी नहीं ढूंढ पाओगी और बाद में जाके मुझे आके तुम्हारी मदद करनी पड़ेगी। तो वो सुनने के बाद जो लूशियान होती वो गुस्सा करते हुए कहती क्या तुम यहाँ पे मेरे दिमाग के बारे में बात करना बंद करोगे। तो वो सुनने के बाद यहाँ पे एम्परर होती वो कहती अच्छा तो मैं यहाँ पे क्या कहूँ कि जो तुम्हारा दिमाग है वहाँ पे घुटनों में और तुम यहाँ पे कुछ भी नहीं सोच पाती और यहाँ पे तुमको कुछ भी अच्छे से डिसीजन लेना नहीं आता। तो वो सुनने के बाद जो लूशियान होती वो गुस्सा करते हुए कहती है कि लिटिल स्टीम बन, क्या तुम मेरे साथ फाइट करना चाहती है, मैं तुमको बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगी। और फिर दोनों फाइट करते लगते और यहाँ पे जो लिटिल फिश होती है वो सोचती है मुझे यहाँ पे पता नहीं चल रहा कि यहाँ पे जो मेरी दो है यहाँ पे उनको फाइट करना इतना ज़्यादा क्यों पसंद है। और फिर यहाँ पे जो लुयान होती है वो कहते हैं कि हमारी जो मैजेस्टी उनकी जो कॉम्बैट स्किल है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। तो वो सुनने के बाद जो लुशावियन की जो सर्वेंट होती है वो कहती है कि जो हमारी एम्प्रेस वो भी कम नहीं है, उनमें भी बहुत अच्छी कॉम्बैट स्किल आती है। और ये सारी चीज़ें देखने के बाद जो लिंग होती है वो कहती है मैं सारी चीज़ देख के बहुत ज़्यादा थक चुकी हूँ और मैं यहाँ से जाना चाहती हूँ और लुयांग को अपने साथ बुला लेती है। और फिर हमको वहाँ से मैन कैरेक्टर को दिखाया जाता है और जो मैन कैरेक्टर वो यहाँ पे इन्वेंट्री में आया होता है अपना सामान लेने के लिए।
और फिर जो मैन केट एक बक्स के पास जाते हुए कहता कि मैंने कभी भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि मैं इसका यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ। तो वो सुनने के बाद जो लॉन्ग क्वीन होता है वो कहता है कि लॉर्ड साहू यहाँ पे क्या है। तो वो सुनने के बाद जो मैन केट होता है वो कहता है कि इसमें मेरे हथियार और आर्मर है, पर सच में यहाँ पे ग्रैंड मास्टर स्पेशल एडिशन है। तो वो सुनने के बाद जो लॉन्ग क्वीन अपने मन में सोचता है कि मैंने पहली बार सुना है और वो यहाँ पे क्या है। और फिर जो मैनकेट बॉक्स को खोल देता है और वो देखने के बाद जो लॉन्ग क्यू होता है वो कहता है कि सच में यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छा है और यहाँ पे हथियारों और एक मास्क पड़ा होता है। पे दो स्वॉर्ड होती है और उसमें जो पहली वाली होती है उसमें लिखा होता है मेक अ फॉर्च्यून और जो दूसरी वाली होती है वो उसमें लिखा होता है वर्ल्ड पीस। और यहाँ पे जो लॉन्ग क्वीन होता है वो कहता है कि जो मेरे सामने पड़ा है मैंने लाइफ में इसको पहली बार देखा है और अभी जो इसका फ्लो है बहुत ज़्यादा इंक्रेडिबल है और सच में जिसका मेटल है वो भी बहुत ज़्यादा पावरफुल है। तो वो सुनने के बाद जो मैन कैट इसमें से एक स्वॉर्ड को पकड़ लेते हैं और कहते हैं सारे मेरे हथियार है और वो यहाँ पे ब्लैक एंड वाइट मटेरियल से बने और यही हथियार जो सिस्टम है उसने बना के दिए थे। और फिर जो मैन कैट अपने मन में कहता है कि इतना भी बुरा नहीं है और सच में यहाँ पे मेरे जो हथियार है वो डिजर्व करते हैं मेरे साथ रहना है। और फिर जो मैन कैट होता है वो कहता है कि चलो अब यहाँ पे काम का टाइम आ चुका है और वहाँ से जाने लगता है और कहता है कि लॉन्ग क्वीन चलो वहाँ से चलते। और यहाँ पे जो लॉन्ग क्वीन अपने मन में सोचता है क्या यहाँ पे जो सॉर्ड है सच में बहुत ज़्यादा स्कैरी है और बहुत ज़्यादा पावरफुल है। और फिर यहाँ पे जो लॉन्ग क्वीन होता है वो कहता है कि लॉर्ड साउ आपने यहाँ पे हथियारों को ले ली है पर आपने यहाँ पे बैटल आर्मर को क्यों नहीं लिया। तो वो सुनने के बाद जो मैन केट होता है वो कहता है कि हम यहाँ पे जो प्रॉब्लम है उसका यहाँ पे सॉल्यूशन करने के लिए जा रहे हैं, जिससे बाकी लोग यहाँ पे सेफ रहे, हम यहाँ पे फाइट करना नहीं चाहते।
और वो यहाँ पे मेरा किलिंग सूट है ना कोई बैटल आर्मर। तो वो सुनने के बाद जो लॉन्ग क्वीन होता है वो कहता है क्या किलिंग सूट। और यारो जो हमारा एपिसोड है यहीं पे खत्म होता है, आगे देखेंगे जो मेन कैरेक्टर है
वो आगे क्या करने वाला है और यहाँ पे जो प्रॉब्लम है उसको कैसे सॉल्यूशन करेगा। तब तक गुड बाय और सायोनारा।